मानने स्वैत मल्लिक टुमेखिजी स्पीच सेकेंडिंग दे मोसन मानने स्वैत मल्लिक जी 15 मिनट प्लीज मानने उपसभपती जी मैं आपका अभारी हूँ कि महा महिम राष्ट्रपती जी के जो अभिभाशन दोनों सद्रों के सदस्यों के स्वख्च हुआ उस पे बोलने के लिए आपने और मेरी पार्टी ने मुझे सुफसर परदान किया है सो जो महा महिम राष्ट्रपती जी ने हमारे युगपुरिश अजस्वी तपस्वी जो हमारे यसस्वी परदान मंतरी नेंदर मोदी जी की सरकार है उसके प्रती जो उन्होंने उपलबदियों के बारे में बात की है तो मोदी जी के बारे में मैं यही कहूंगा कि मन्जले उनको मिलती है जिनके सपनों में जान होती है पंकों से कुछ नहीं होता होंसलों से उडान होती है और जो मोदी जी के उपर आगे मैं बोलूँगा कि मोदी सरकार के बढ़ते कदम काम ज्यादा बाते कम यह मोदी जी की उपलबदियां है तो माने राष्ट्रपती जी ने जो कहा कि मोदी जी की सरकार की उपलब्दियां देखते हुए उन्होंने विश्वास जताया कि आजादी जो सौ साल पूरे होंगे दोजार संतालिस में तो उस तमएं एक आधनिक भारत और विक्सित भारत का निर्मान होगा मोदी जी के हाथों क्योंकि जो मोदी जी की सरकार है लंबे समय तक चलने वाली है और उसके बाद ये देश परम वैभव पर पहुँचेगा ये देश विश्व शक्ति बनेगा ये देश विश्व गुरू बनेगा सो जमारा देश जब सविधान जब अज़ाद हुआ उनिस सो संतालिस में तो जो सैक्डों वर्ष तक अज़ादी का संगर्ष चला तो उसमें हजारों देश वासियों ने अपनी प्रान नशावर कर दिये लाखों ने और लंबा से गर्ष चला तो जो वो शूर वीर थे जो वो सुतंतरता सिनानी थे उनके मन में कुछ सोपन थे भारत के बारे में वो एक अदर्श भारत चाहते थे पर मुझे अफसूस है कि जब सौधीन भारत हुआ तो कुछ दोस्त जो वहां बैठे हैं कौंग्रेस के जो विपक्षी पार्टियों के उनके कारण हमारा देश भरष्टा चार युक्त हो गया हमारा देश प्राधीन हो के रह गया वो जो अजादी थी हमें मिली नहीं मैं तो ये कहूंगा कि देश सही महने में दुबारा अजाद हुआ तो वो 2014 में मोधी जी की सरकार बनने पर चुछ भावी आपने खुद देखा आपने खुद देखा कि जो फ्रष्टा चार था पिछली सरकार का वो दीमक पर गगे इस देश को चाट गया और उसका ही कारण था कि देश ने एक बहुत बड़ा बदल किया क्योंकि मिली जूली सरकारे बनती थी आम आदमी की मानो उस कांगरेस की और मिली जूली सरकारों ने रिड़ की हटी तोड़ दी थी तो आम आदमी जागरुक हुआ और आम आदमी ने निर्ने लिया ज़िए कि दश्कों के बाद एक पूर्न बहुत की सरकार वो बनाएंगे और वो पूर्न बहुत की सरकार उन्होंने ये देखा जो मोधी जी की एक मुख्यमंत्री के कारेका की उपलब्दिया थी ना प्रष्टाचार करूँगा ना करने दूँगा गुजरात के मुख्यमंत्री होते हुए जो उनकी उपलब्दिया थी तो उन्होंने प्रधान मंतरी मोधी जी के नितत्व में पूर्ण बहुमत की 272 सांसद चुनकर भारतिय जनता पार्टी के नितत्व में अंडिये की जो सरकार बनाई उससे पता लगता है कि जो 12,00,00 क्रोड के बरश्टा चार के मामले उस कांगरेस की सरकार के लंबित थे उससे छुटकारा पाने के लिए ये आदर्श सरकार बनी एक ये सच्वी प्रधान मंतरी निरंदर मोधी जी के नितत्व में और उस सरकार के कारेकार की सफलता ये सिद्ध करती है कि एक बार फिर जब पाँच वर्ष के बाद 2019 में मौका आया तो इससे बड़ा प्रमान पत्र मोधी जी के लिए कोई नहीं हो सकता उस सरकार की उपलबदियां के लिए कोई नहीं हो सकता कि आगे से भी अधिक सांसत चुनके तीन सो तीन सांसतों के साथ देश के जनता ने उस युगपुरुष के जिसको प्रधान मंतरी नेंदर मोधी कहते हैं ने तत्तमे सरकार बनाई जब मोधी जी पहली बार यहाँ आए तो उन्होंने आके माथा टेका इस सविधान के मंदर में और आके शपत ली कि अब मैं देश को बदरूँगा और मैंने ये देखा है कि मोधी जी हैं कि जो एक ऐसे अधर्ष प्रधान मंतरी के रूप में आए कि जिनोंने नामुम्किन को मुम्किन बनाया और मुम्किन को याकीनी बनाया जो उपलब्दियां उन्होंने प्राप्त की हैं हर शित्र में तो उस उपलब्दियों के साथ मैं आज ये समझता हूँ के पहले मोदी जी ने हमें नारा दिया था कि अच्छे दिन आएंगे 2014 में तो इन्होंने मजाख उड़ाया जो हमारे विपक्षी दोस्ते मित्र हैं बैटे पर 2019 का चुनाव का जो परिनाम आया जिसमें पुर्ण पहुमत मिला उसमें सिद्ध कर दिया कि देश में अच्छे दिन आगए और फिर 2020 में उस चुनाव के बाद मोदी जी ने फिर नारा दिया कि देश को हम आतम निर्भर बनाएंगे और आज देश के 130 करोड देश वासी अपने प्रधान मंत्री थे जो राजनीती से उपर उठके धरम से उपर उठके जाती से उपर उठके संपरदाय से उपर उठके कंदे से कंदा मिला के चल पड़े हैं कि हम देश को आतम निर्भर बनाएंगे इस नारे के साथ आज मैं याद कराओंगा कि एक भ्यंकर गलती हुई जब देश सुतंत्र हुआ तो उस समय लौपुरश देश के ग्रह मंत्री मैं नमन करूंगा उनका जिनको शर्दांजली देने के लिए परदान मंत्री जी ने उनकी विश्व में सबसे भवे परतिबा बनाई है सरदार पटेल जी जिनको हमारे दोस्तों ने भारत रत्म भी नहीं दिया ऐसे लौपुरुश ग्रह मंत्री जिन्होंने देश को इकठा किया देश को सभी स्टेट्स को देश में लेके आए पर एक जगह वो बेबस हो गए परदान मंत्री उस समय के मैं तो आधरनी है जौरला नहरू जी मैं कुछ अब शब्द नहीं कहूंगा हमारे देश का परदान मंत्री रहे पर जो तीन सो सतर टेमपरेरी वो धारा बनाई गई जिसने देश उस परदेश को किश्मीर में अलग विधान अलग सविधान अलग परदान ये वहाँ पर बना दिया तो मैं आज शर्दान जिली दूँगा देश फक्त हमारे पुर्व केंद्री मंत्री रहे डॉक्टर शामा परशाद मुखर जी ने कि जिन्होंने कहा मैं नहीं मानूंगा कि इस देश में एक परदेश ऐसा हो जो इस देश से अलग हो जाए वो तीन सो सतर और पैंते से ऐसी धारा भ्यंकर बना दी के जिससे वहाँ पे एक अलग तरह का परदेश बन गया अलग परदान मंत्री बन गये तो उस समय डॉक्टर शामा परशाद मुखर जी जब निकले तो उस परदेश में जाके उन्होंने शहीदी दे दी प्रान नचावर कर दिये कि और उन्होंने उस दिन बीजबो दिया जो वर्ट वरिक्ष मनाया किसने परदान मंत्री नरेंदर मोदी जी और हमारे ग्लै मंत्री शरी अमिशादी ने कि आज तीन सो सतर और पैंटिस ए को आप देखिए नरस्त कर दिया आज किश्मीर में अलग विदान नहीं है आज किश्मीर में अलग परदान नहीं है जम्म किश्मीर में आज वो भारत के अभिन नंगोगे जो भ्यंकर भूल हुई थी कॉंग्रेस पार्टी से उसका निवारन किसने किया प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी जी अमिशा जी ने कि आज हम सब सांसदों को कश्मीर जाने का मौका मिला है हम पीछे गए वहाँ पे और जब जा के वहाँ देखा हम पीछे गए थे हमारी कमेटिस की मीटिंग हुई एक कांगरेस के मित्र भी और दूसरी पार्टियों के मित्र भी बहुत संक्या में थे हजारों से ना जो सैलानी थे जब वहाँ डाल लेके उपर जाम देखा जब वहाँ होटलों में कमरा नहीं मिला तो उस समय पता लगा कि ये आज वही जो स्वर्ग जिसको कहा गया किश्मीर को कि ये धर्ती पे स्वर्ग है वो किस ने बनाया वो प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी जी और हमिर्शा जी ने बनाया तो आज जो मैंने कहा था कि ना मुम्किन को मुम्किन और मुम्किन को यकीनी बनाने का कारे जो है वो किया तो एक वैश्विक महामारी करोना जिसके बारे में किसी को कोई मालूम नहीं था तो वो महामारी का जो आक्रमन हुआ हमारा देश बहुत बड़ी जनसंख्या अला देश था 130 करोड की जनसंख्या थी तो उस समय मोती जी ने एक सशक्त नितत्व देते हुए देश में लॉकडाउन लगाया तो इन्होंने तब भी मजाख उड़ाया कि लॉकडाउन का लगाया लॉकडाउन का मतलब था कि देश में कोई नुकसान ना हो श्रती ना हो उसके लिए देश को परनाली हम उसको कहते हैं सतर वर्ष तक आपके कुशासन में स्केवल सोला हजार वेंटी लेटर थे मोदी जी के प्रयास से एक वर्ष में 59,000 69,000 वेंटी लेटर जो है वो बनाएगा आज 80 करोड देश वासियों को यह बहुत बड़ा देश था 80 करोड देश वासियों को जो निरंतर भोजन मिलता रहा जिसमें 5 किलो गेहूं और 1 किलो डाल है वो किसने दी हर गरीब कोई भूखा नहीं सोया कोई ऐसा प्रमान नहीं मिला वो किसने उपलब्द कराया वो प्रधान मंतरी मोदी जी ने किला जो पैकेज दिया आर्थिक पैकेज थे हासिक आर्थिक पैकेज दिया कि जो वेफसाई हैं जो द्योगपती हैं जो वेपारी हैं उनका वेपार खराब ना हो तो वो किसने दिया वो मोदी जी ने दिया जो ऑक्सिजन सिलिंडर थे जो 70 वर्ष का कुशासर राह मैं प्रिशन करूंगा उपते तो उसमें ऑक्सिजन का भी कोई प्रबंद नहीं था जो लाइट सेविं थी तो वो आज आप देखिए कि लगबग दो वर्ष में हर हस्पताल में ऑक्सिजन का प्रबंद करवा दिया मोदी जी ने ऑक्सिजन के प्लांट लगाए हैं जिस में जिस शहर से मैं आता हूँ अमरिसर से पंजाब में उस शहर में भी पांच ऑक्सिजन के बड़े प्लांट जो है मोदी जी ने लगाए है आज वेक्सिनेशन दुनिया की सबसे सस्ती वेक्सिनेशन जो है वो किसके प्रयास से आई जो उन्होंने विवस्ता की कि वैक्सिन को ड्वेल्ब करेंगे लिबार्टरीज में ये हो हो करने से कुछ नहीं होगा फैक्ट फैक्ट बोलते है जो आप नहीं दे सकते अब हो हो करते रहें जोगे हम काम करते रहेंगे तो वो जो वैक्सिन बनाई वो वैक्सिन को वैक्सिन से आज मैं परधान मंत्री नरेंदर मोदी जी और हमारे जो स्वास्त मंत्री हैं मनसुख भाई जी उनका धन्यवाद करूँगा 165 करोड देश्वासियों को जो वैक्सिनेशन है उसी का कारण है कि ये जो ओमी करोण का जो इस समय हमला हुआ तो श्रती बहुत कम हुई उसका क्रेड़िट मैं दूँगा मान्यव परधान मंत्री जी मान्यव स्वास्त मंत्री जी को के देश में वैक्सिनेशन करवाई गई है आज पीपी किट्स का निर्मान हुआ आज देश पूरी तरह से दुनिया में सरव प्रथम आया है करोणा का मुकाबला करने के लिए और मुदी जी आज सारी दुनिया मैं नहीं बोलता हूँ सरवे बोलते हैं के मुदी जी दुनिया के सबसे लोग प्री राजनेता बनके उपरे हैं अब मैं ये सर्वे बोलते हैं ये पंजाब के बारे में बात करूँगा महादेड डिप्टी चेर्मेंट सर मैं पंजाब के बारे में बात करूँगा के पंजाब से मैं आता हूँ और हमरे सर से मैं आता हूँ तो जो पंजाबियों को जो हमारे सिक बंदूओं को पंजाबियों को सबको जो प्यार मोदी जी ने हमेशा दिया है उसके मैं आपको कुछ तथ्थे देने लगा हूँ सबसे पहला तत्य है कि फिर मैं वही बात करूँगा आप फिर कहेंगे कि कॉंग्रेस के गलत निर्ने से जब पार्टिशन हुआ देश का विभाजन हुआ तो करतारपुर साहब जो दर्बार साहब करतारपुर साहब है जो सिखोगा गुर्दवारा है वो गरतारपुर साहब जो है उसको पाकिस्तार में धाई किलो मिटर दूर था वो पाकिस्तार में धाई किलो मिटर दूर गरतारपुर साहब गुर्दवारा जो था उसको पाकिस्तार में गरे दिया तो पाकिस्तार से ये सिख समाज के बीप्टी चेर्मिंट सर दूर भी इनके साथ उस गुर्द्वारा को देखा जाता था जो शर्दालू थे वो किसी राजिडितिक पार्टी के नहीं सबी शर्दालू ये कहते थे कि हमें खुले दर्शंद दिदार हो जर्बार साथ करतारपुर साथ के तो करतारपुर साब का जो गल्यारा खोला करतारपुर साब का जो गल्यारा खोला मेरा भी परदान मंतरी जी के साथ मुझे जाने का सुफसर परदान हुआ सबी राइडितिक पार्टी होगे लोग गए तो वो गुर्दवारा खोला जो गल्यारा बनाया प्रधान मंतरी नरंदर मोदी जी ने पंजाबियों के लिए आज जो हमारी लंगर प्रता है पंगत जो हमारे गुरू साहबान ने हमें दी है जो विश्व में प्रसिद है शिरी हर्मंदर साब में और सभी गुर्द्वारा हैं मंदिर हमा लंगर लगता है तो प्रधान मंतिजी ने ये देखते हुए वहाँ से GST से निवारन दिया मैं हमका हार्दिक अभारी हूँ मैं एक और प्रेशन करूँगा मुझे उत्तर दें कि इंडियन इस्टिचूट अफ मेनेगे इंडियन इस्टिचूट अफ टेकनोलोजी इंडियन इस्टिचूट अफ टेकनोलोजी आपको मौका मिलेगा आप दोले प्रेश प्रेशन केर्मिन सर जो एम्ज है आई एटी है आई एम है ये हमारे उच्छ शिक्षा संस्थान है जहां से देश का विकास हो रहा है जहां से देश विक्सित हो रहा है आज पंजाब को सत्तर वर्ष के बाद पंजाब को सत्तर वर्ष के बाद पहली बार अमरे सर में इंडियन इस्टिचूट अफ मेरिजमेंट मोधी जी ने दिया आज बठेंडा में पहली बार सत्तर वर्ष के इनके कुशासन के बाद एम्ज जो है वो बचिंदा को मोधी जी ने दिया है आज IIT पंजाब को पहली बार Indian Institute of Technology पंजाब को मोधी जी ने दी है आज Central University पहली बार पंजाब को मोधी जी ने दी है सो मैं यह समझता हूँ कि आज आज आपने क्यों नहीं दी आप सतर वर्ष्टकार है अब इसके बाद इसके बाद प्लेज लेक लिस्ट एक काली सुची बनी थी विपक्ष विपक्ष का यह जो रवया है क्या वो चाहेंगे कि जब वो बोलें तो हमारे भी सांसाद इसी प्रकार काला करता हूँ क्या वौका मिलेगा बहुत अच्छी डिवेट चल रही है सब में एक उसमे को सुना चाहिए और जब उनका ठान आएगा वो उसका रिबटल कर सकते अगर आपका ठान्प्र आप रिबटल कर सकते लेकिन इस पकार का रवया इस पकार का रवया धोलों तरफ से हो सकते अग जो पंजाबियों की सर सर ऐसे है कि काली काली सूची बनी थी मैं जानकरी दे रहा हूँ पर ये धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा हो रही है अगर हर ने घने जानकरी दे रहे हैं होगा जो जिनों ने धिन्जाब अपनी देखा है प्रीजि कर्फिया आप सभी सदस्यों से आग रहे हैं आपको जब मौका आएगा बोलें और जो बोलते हैं तो धहर अरखे एक दूसरे को सुनने के लिए आप औहीं चीजें बोलें जो एक दूसरी को धहर से सुन सकते हैं मेरा आप सबसे आग रहे हैं प्लीज प्लीज आप बैठ करके बैठ करना सक्षे बना करें आप बैठ कर बोलेंगे कोई बात रिकॉर्ट पर नहीं जाएगी प्लीज जो काली सूची थी हमारे बहुत पंजाबी भाई काली सूची के कारण देश में नहीं सर आ सकते थे तो वो जो एक मांग थी पंजाबियों की कि ये काली सूची वो कई दशकों से देश से बाहर थे देश में नहीं आ सकते थे तो आज 312 जो वो बंदू तैसिक बंदू उनको काली सूची से निवारन किसे ने दिलाया वो प्रधान मंतरी नरंदर मोधी जी ने दिलाया आज हमारे पहले गुरू गुरू नानक देव जी का साड़े 500 साला जनम ध्याडे आये श्ताब दी आये जिसको हम कहते हैं तो प्रधान मंतरी नरंदर मोधी जी ने जहां गुरू जी रहे एक तो करतारपुर साब कॉरिडूर खुला एक सुल्तान पुर लोधी में गुरू जी ने बहुत लंबा समा गुरू नानक देव जी ने गुजारा था तो सुल्तान पुर लोधी जी में यहां पे हरदीब सिंग्पूरी जी मेरे बहुत आधरनी मंतरी बैठे हैं इनके नित्तव में स्मार्ट सिटी बनाने के लिए सुल्तान पुर लोधी को निच्चित किया एक ट्रेन चलाई गई है कि जो सभी जो तीर्ट स्थाल हैं उनको दर्शन कराएगी शदालियों को एक स्टेंप भी लागू की गई और उसके साथ एक कॉइन भी जो है वो लागू किया गया यूनिवस्टिज में गुर्णानक देव यूनिवस्टि और लंडन में चेयर मनाई गई कि जहां पे चेयर पे गुर्णानक देव जी के जीवनी का सारा जो है वो दिया जाएगा सभी लेंगुजिज में उसकी ट्रांस्लेशन होगी आपका समय है खत्म हो रहा है स्वेद मलिक जी कि पर आपका समय है सर आपके बारे में बोलने दीजिए उसके बाद सर एक्सप्रेस हाइवेय अम्रिष सर दिल्ली और कट्रा है ये कैसे तीत स्तल गुरू नगरी और वैशनों मा का जो द्वारा है उसको एक्सप्रास हाइवे apoyo को मंदूरी दी है जिससे अम्रिष सर से दिल्ली की दूरी केवल चार घंटे रह जाएगी अमरिस सर से कट्रा की दूरी डाई गंटे रह जाएगी अमरिस सर फ्रोजपुर रेलवे लिंग जो आल्टरनेटिव है मैं स्वरगी है अरुन जेतली जी को याद करूगा परधान मंत्री जी को मैंने निवेदन किया था जेतली जी को निवेदन किया था 299 करोड रुपे अमरिस सर फ्रोजपुर रेलवे लिंग जो 6 स्टेट्स जिसमें पंजाब हिमाचल जे एंड के महराश्टरा राजिस्तान जो है गुजरात उसको कनेक्ट करेगी 299 करोड रुपे उसके लिए दिये हैं उसके बाद किसान सम्मान निदी के आज हो एग्रिकल्टर स्टेट है वो आज निरंतर हर क्वाटरली 20 जजार करोड जहां देश में दिया जा रहा है पंजाब को भी मिल रहा है नीम कोटिड यूरिया जिसके लिए पिछले समय में किसान पैसे लेके जाता था तो उनको लाठिया कानी पड़ती थी आज नीम कोटिड यूरिया सब को असानी से उपलब जै आज क्रॉप इंशुरेंस जो फसल भी मा है वो पंजाब की किसान को मिल रहा है सॉयल टेस्टिंग के खाद डालते समय आपकी सॉयल में क्या डेफिशेंस ही है ये उनको मिल रहा है आज जले अला बाग जिसका प्रधान मंतरी जी ने मुझे ट्रस्टी भी बनाया मैं उनका अभारी हूँ जले अला बाग का सतर वर्ष के बाग वो शहीद जिनकी आत्माएं मा विशराम कर रही है सम्मान मिला बीस करोड पे अब दिया प्रधान मंतरी जी ने पूरी जी ने उसका विकास कराया परलाद पटेल जी के साथ आज वो जले अले बाग का विकास कराया और उसके बाद आपका समय खत्म होड़ा एक कॉन्कूर्ट करी ब्रष्टाचार सर मैंने मिने पर समय है जी मेरी पार्टी का दिया हुआ प्रष्टाचार के उपर जो परधान मंतरी जी ने शबत खाई थी ना ब्रष्टाचार करूंगा ना करने दूँगा जंदल योजना मैं आप करूंगा नहीं फिर कहेंगे कि किसी ने कहाता है समझ जाएंगे आप पचासी पैसे दलाल खा जाते हैं पंदरा पैसे लाव प्रार्थी को मिलते हैं मैं नाम नहीं लेता फिर ये चिलाएंगे आज जंदन लोजना के 43 करोड खाते खोले हैं डिरेक्ट बेनिफिट ट्रास्फर जो है खातों में हो रहा है प्रश्चाचार को खतम गिया है जायदाद अब सरकार अधिक्रित करेगी बिनामी जायदाद की कोई हिम्मत नहीं कर सकता आज जी एस्टी वान नेशन वान टेक्स जो की काफी सालों से लंबे था दोजार पाँच में पिछली सरकार वो टेक्स लाई पर उसको लागू नहीं कर सकी तो उसका श्रे परधान मंतली नरेंदर मोदी जी की सरकार को जाता है कि आज जी एस्टी सफलता पूरवक चल रहे हैं डेड़ लाग करोड रुपया मंतली जी एस्टी की कोलेक्शन आ रही है लोग खुश हो के ही टेक्स जो है दे रहे हैं आज डिजिटल ट्राजेक्शन पारदर्शी ट्राजेक् जिसमें के पांच लाग में दौई भी मुफ्ट डॉक्टर भी मुफ्ट हॉस्पिटलाइजेशन भी मुफ्ट पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन वहाँ पे एडमिशन भी मुफ्ट है वो मुफ्ट परधान मंतरी नेंदर मोदी जी ने मैं स्वागत करूंगा परधान मंतरी सवास्थ सुफदा मिल रही है जो लोग बिमारी के पास समझते थे कि हम हमारी आयू खक्तम हो गई आज उनको आयू मिल रही है हाट ट्राइस्प्लाउट हो रहे है अज हर तरह की सुफदा मिल रही है प्रधान मंतरी निरिंदर मोदी जी वो योजना ले गया है ओबामा की ये योजना थी जो केवल 10 करोड़ लोगों को मिली थी प्रधान मंतरी निरंदर मोदी जी 50 करोड़ देशवासियों को योजना लेके आये हैं परिवारों में कि जिससे ये देश को लाब मिला है अज उजवला योजना सर पंजाब में उजवला योजना प्रधान मंतरी जी ने एक अपील की ये हैं इनका कद ये हैं उसने जाती से धरम से राजनीती से उपर उठके हमारे प्रधान मंतरी मोदी जी को लोग प्यार करते हैं एक इन्होंने जो मोटिवेट किया कि जो लोग समरिद हैं वो अपनी सबसिडी छोड़ दें करोड़ों रुपए जो आए आज पंजाब के हर घर में गैस कॉनेक्शन है अब मेरी माताओ बेहनों को चूला जो है जला के उनके फेपडे खराब नहीं होते उनको जीवन मिला है आज पंजाब में जो घर घर बिजली पहुची है आज सडकों का जो प्रधानमंतिरी निरेंदर मोदी जी ने इंफ्रास्ट्रक्शनल डॉल्मेंट के लिए जो कारे किये हैं आज पंजाब में सडक घर घर तक आप जानते हैं कि बिजली और सडक विकास का दौार होता है ग्रोथ हिंजन होता है तो वो आज पंजाब के घर घर तक पहुचाई है तो प्रधानमंतिरी मोदी जी की सरकार ने वो पहुचाई है आज देश में जो गौरव दिया प्रधानमंतिरी मोदी जी ने उड़ी में जो दुसाहस किया पाकिस्तान ने वो तो करता रहा दुसाहस पहले हम सहते रहे पर ये लौपुरुष हमारे प्रधानमंतिरी इंडेंदर मोदी जी से जो उड़ी में कूपरियास किया तो उनको मूतोड 28 स्टंबर 2016 को जो सर्जिकल स्ट्राइक किया हमारे राश्टर बक्त सैनिकों ने परधान मंत्री जी के निक्ता में वहाँ जाके हजारों आतगवादी जो तैयार थे हमारे देश में खून की होली खेलने के लिए उनका नर्सहार करके पाकिस्तान की धर्ती पे उनको दूल जटा के आई ऐसे ही पुलवामा में दुवारा दुस्ता हास हुआ तो परधान मंत्री जी ने उस समय भी शपत ली थी वो सोई नहीं रात बर जाकते रहे और परधान मंत्री जी ने जो वहाँ पे उसके बाद बाला कोट में एर स्ट्राइक की उसका सफलता देखिए के पाकिस्तान को नाको तले चने जो हैं वो चुबवा दिये पाकिस्तान ने उसके बाद दुसास करने के जुरत नहीं की और मैं बौडर स्टेट से आया हूँ मैं हमरे सर में रहता हूँ पाकिस्तान में घुटने टेके हैं हमारे लौपुरुष परदान मंतरी नरेंदर मोदी जी के सामने आज मोदी जी ने इतहासी कदम उठाया कि सुरन सब्मुदाय हमेशा कहता था कि हम आर्थी की रूप से कमजोर है हमें सुविदा नहीं मिलती हमारे बच्चे पढ़ नहीं पाते है टिलेंटिड बच्चे मेरिट के उपर नहीं पढ़ पाते बिना किसी छेर चार किये हमारे परदान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने दस परसंट आरक्षन जो है वो सुरन समधाय के आर्थिक लूप से पिछडे लोगों को दिया है जो एक सुरनिम उपलब दी है और एक और मैं बात करूंगा कि सैक्डों वर्षों से इस देश वासियों की मांग थी राम मंदिर की कि राम लला का मंदिर बनाना है तो उसके बारे में सगर्ष भी हुआ शहीदी भी हुई तो मैं तो यह कह रहा हूँ परदान मंदिर जी जो कथनी करनी के एक है इतिहासी को बलब दिया साथ वर्ष में जो सत्तर वर्ष में सुपन थे सकार किया परदान मंदिर जी ने समय आपको दिया था वो खत्म हो रहाँ फ़्लीज खत्म करें अब मैं किंक्लूड कर रहा हूँ तीन तलाग जो तीन तलाग की कूप रथा जल रही ती महिलाओं का शोचन हो रहा था भाष बेनों का शोचन हो रहा था उस समय भी हमारे दोस्तों ने विरोध किया पर प्रधान मंत्री निरंदर मोधी जी विरोध नहीं देखते हैं वो संकल्प करते हैं संकल्प पूरा किया और तीन तलाग जो है वो तीन तलाग की कूपरता को खतम करके महलाओं को छुटी उससे आज छुटारा दिलाया अज रेल वे हम मुझे जापान में काम करता था तो मैं छे वर्ष जापान में इंजीनियर रहा तो बुलेट ट्रेन में सफर किया कब उन्नी सो सतासी में तो मैं समझता था कि हमारे देश में कब आएगी किसी में इच्छा शक्ती नहीं थी कि बुलेट ट्रेन आ सकती है किसने इच्छा शक्ती जि बुलेट ट्रेन लेके आए केजस लेके आए गतीमान लेके आए और उसके बाद आज मैं फिर से ये रिपीट करूँगा कि मन्जले उनको मिलती है जिनके सपनों में जान होती है मोदी की के ओपर मन्जले उनको मिलती है कि जिनके सपनों में जान होती है पंकों से कुछ नहीं होता है होसलों से उडान होती है नो मन करता हूं परदान मुंतरी नहिंदर मोदी जी को धन्यवाद